हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Ashish Kapoor और आज का हमारा टॉपिक है करंट कैरिंग solenoid. और आज हम solenoid की एक्सिस पे magneticfield की वैल्यू कितनी होती है वो हम डिटरमाइन करने वाले हैं, डेरिवेशन करेंगे। तो पहले हम ये देखते हैं कि solenoid होता क्या है। आपके पास में सपोज एक ये होलो सिलेंड्रिकल ट्यूब है, अंदर से खोखला है ये ट्यूब है, और इसके चारों तरफ हमने कोई वायर लपेट दिया है स्प्रिंग की शेप में, जैसे स्प्रिंग होता है उस तरीके से हमने लपेट दिया है। और उस वायर के दोनों एंड्स को हमने बैटरी के पॉजिटिव एंड नेगेटिव एंड से कनेक्ट कर दिया है। That means ये करंट कैरिंग कॉइल है, लॉन्ग कॉइल है, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, solenoid. तो solenoid में मान लिया ये करंट आपका इस डायरेक्शन में ऐसे फ्लो कर रहा है, ऊपर से आउटवर्ड आ रहा है आपकी तरफ और अंदर की तरफ जा रहा है यहाँ से, तो ये करंट कैरिंग solenoid है। और इस करंट कैरिंग solenoid में जो करंट फ्लो कर रहा है ये आउटवर्ड और यहाँ से इनवर्ड, ये आउटवर्ड और यहाँ इनवर्ड, तो इस तरीके से लगातार करंट फ्लो कर रहा है। इस करंट के फ्लो करने की वजह से हर एक टर्न का अपना एक magneticfield होगा। इससे पहले हम एक सर्कुलर कॉइल के लिए magneticfield डिटरमाइन कर चुके हैं। तो इसका magneticfield कैसे होता है, अगर ये कॉइल में से करंट बाहर आ रहा हो और अंदर जा रहा हो तो ये magneticfield एक्सिस की डायरेक्शन में होता है। यहाँ से ये magneticfield लाइंस ऐसे जाती हैं, यहाँ से ऊपर से ये चली गई, ये magneticfield लाइंस हैं, ये, ये वाली फील्ड लाइन नीचे को आ जाएंगी। और ये magneticfield लाइंस हमेशा आपको पता है क्लोज्ड लूप होते हैं। तो इसका मतलब यह है कि जितने magneticfield लाइंस निकलती हैं उतनी वापस एंटर भी करती हैं। तो यहाँ पर ये सारे सर्कुलर कॉइल्स आपस में magneticfield इनका ऐड हो जाएगा और एक रिजल्टेंट magneticfield बनेगा। तो उस रिजल्टेंट magneticfield को हम इन magneticfield लाइन से शो कर रहे हैं। और ये जो magneticfield लाइंस हैं ये इसकी एक्सिस पे जब तक कि solenoid का एंड ना आ जाए, बिल्कुल किनारा ना आ जाए, उसके बीच में ये ऑलमोस्ट एक दूसरे के पैरेलल होती हैं magneticfield लाइंस, और ये स्ट्रेट लाइंस होती हैं। That means magneticfield जो है वो यहाँ पर कांस्टेंट है बीच में, और बाहर निकलने के बाद ये magneticfield लाइन घूमेंगी, वापस यहीं आ जाएंगी, क्योंकि magneticfield लाइंस आपको पता है क्लोज्ड लूप होता है। तो ये magneticfield जनरेट हो गया vector B along its axis. तो इसी magneticfield को आज हमें डिटरमाइन करना है। तो इसे डिटरमाइन करने के लिए हम, हम Ampere's circuital law लगाएंगे। और आपको पता है Ampere's circuital law क्या है, close integration vector B dot D L is equal to mu naught I. That means एक क्लोज्ड लूप इमेजिनरी लूप हमें लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पर हम एक इमेजिन करते हैं कि एक ये इमेजिनरी लूप है और इस लूप की हेल्प से हम magneticfield डिटरमाइन करेंगे। इस लूप का नाम हमने ले लिया पी क्यू और ये आर एस। तो और अच्छे से समझने के लिए इस फिगर को हम दोबारा से जनरेट कर रहे हैं। तो ऊपर से ये करंट बाहर की तरफ आ रहा है, यहां से नीचे अंदर की तरफ जा रहा है। तो इसी की इक्विवेलेंट फिगर हम ऐसे बना सकते हैं कि ये आपके डॉट्स हो गए, ये जो डॉट हैं ये करंट आउटवर्ड को शो कर रहे हैं, ये ऊपर वाले किनारों को शो कर रहे हैं इस solenoid के, और नीचे की तरफ क्रॉस हो गए, ये जो क्रॉस हैं ये इनवर्ड जाते हुए करंट को शो कर रहे हैं। तो जितने डॉट हैं उतने ही क्रॉस भी हैं। तो इसमें काफी सारे नंबर में टोटल नंबर ऑफ टर्न्स कितने हैं मान लिया एन, तो ये एन नंबर में डॉट होंगे, एन नंबर में ही क्या होंगे, क्रॉस होंगे, और ईच क्रॉस और each dot is representing a current I. तो यहां से ये करंट आया, इधर चला गया, ऊपर से करंट आया, घूम के अंदर चला गया, magneticfield इस डायरेक्शन में। तो बीच में आपका ये magneticfield जनरेट हो गया, ऑलमोस्ट कांस्टेंट magneticfield है जब हम बीच की बात करते हैं किसी solenoid की। अब यहां पर आपने एक इमेजिनरी लूप लिया है और ये इमेजिनरी लूप जो होता है वो आप किसी भी शेप का ले सकते हैं, सर्कुलर भी ले सकते हैं, रेक्टेंगुलर भी ले सकते हैं। जब हम Ampere's circuital law देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि किसी भी क्लोज्ड लूप के लिए Ampere's circuital law अप्लाई हो जाएगा। तो यहां पर जानबूझ के इसकी सिमेट्री को ध्यान रखते हुए हमने ये रेक्टेंगुलर लूप लिया है पी क्यू आर एस। तो लेट आर से लेकर एस तक की जो लेंथ है वो कितनी है, एल, ये आपकी एल लेंथ है, दोनों आमने सामने की साइड्स इक्वल होती हैं रेक्टेंगल की। और पी एस और क्यू आर ये दोनों साइड्स की वैल्यू कितनी है, बी। तो हम Ampere's circuital law लगाएंगे, उसके लिए हम यहाँ पर डी एल लेंथ लेंगे, let this length is D L, D L is small length, और इस डी एल की ही डायरेक्शन में यहाँ पे magneticfield है वेक्टर बी, तो that means D L और बी के बीच का एंगल कितना है, जीरो डिग्री का। तो यहाँ पर आप जीरो डिग्री का देख सकते हैं, लेकिन अगर आप are to Q देखेंगे तो magneticfield किस तरफ है, इस तरफ है, एक्स एक्सिस की तरफ है। और डी एल लेंथ अगर आप are to Q इस वाली साइड पे लोगे तो वेक्टर डी एल ऊपर की तरफ होगा या नीचे की तरफ हो सकता है। तो magneticfield वेक्टर बी और वेक्टर डी एल के बीच में कितना एंगल होगा, 90 डिग्री का। इसी तरीके से पी टू एस भी दोनों के बीच में कितने डिग्री का एंगल होगा, डी एल और magneticfield के बीच में जी 90 डिग्री का एंगल होगा। और पी से लेकर क्यू तक के बीच में कोई magneticfield है ही नहीं, यहाँ पर magneticfield की वैल्यू ऑलमोस्ट जीरो है, इतना कम magneticfield यहाँ फ्लो करता है कि हम उसे जीरो मान सकते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ magneticfield यहाँ पर है, इस साइड पे, इस साइड पे दोनों के लिए 90 90 आ जाएगा। कॉस 90 की वैल्यू वैसे भी जीरो होती है और बीच में magnetic field और लेंथ दोनों सेम डायरेक्शन में है, यानी एंगल जीरो डिग्री आएगा। तो हम यहाँ Ampere's circuital law लगाएंगे। तो for loop P Q R S applying Ampere circuital law, तो जब आप Ampere's circuital law लगाएंगे तो वो क्या है, close integration vector B dot vector D L is equal to mu naught into I. ये Ampere's circuital law होता है, जहां आई क्या है, टोटल करंट, टोटल करंट इस लूप के अंदर से कितना पास हो रहा है। अभी आप ये देखिए कि हर एक टर्न में से, हर एक डॉट में से कितना करंट पास हो रहा है, यहाँ पे आई पास हो रहा है। लेट इसके अंदर कैपिटल एन टर्न्स आ रहे हैं, तो आप ये देखो पर यूनिट लेंथ के टर्न्स को हम पहले ही लेट कर लेंगे। Let number of turns per unit length कितने हैं, वो स्मॉल एन है। पर यूनिट लेंथ के जो टर्न्स होते हैं उसे हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं और टोटल नंबर ऑफ टर्न्स को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। तो let number of turns per unit length, unit length में कितने टर्न्स हैं, एन, वन सेंटीमीटर लेंथ में कितने टर्न्स हैं, स्मॉल एन। तो इसलिए अगर यहां से लेकर यहां तक की टोटल लेंथ एल है तो number of turns in L length, L length में कितने हो जाएंगे, एन एल टर्न्स हो जाएंगे। अब हर एक टर्न में कितना करंट फ्लो कर रहा है, आई, तो एन एल टर्न्स में कितना करंट फ्लो करेगा, एन एल आई। तो आई टोटल यानी कि total current will be N L I. तो in place of I total you will put N L I in equation number one. जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो इसे खोलेंगे, एक तो S से R तक, R से Q तक, Q से P तक और P से S तक, इस तरीके से आप चार इंटीग्रेशंस में आप इसे डिवाइड कर लेंगे। तो ये हो जाएगा vector B dot vector D L from S to R plus integration vector B dot D L R to Q plus integration vector B dot D L Q to P, Q to P, सब में vector B dot vector D L आ रहा है, साथ ही साथ इंटीग्रेशन P to S। तो आप जहां से चले हैं, S से चले हैं, घूम के वहीं आ जाएंगे। टोटल इंटीग्रेशन देखेंगे, ये इमेजिनरी लूप है आपका, इस इमेजिनरी लूप के चारों तरफ आपने इंटीग्रेशन किया है।
तो vector B dot D L और इज इक्वल टू कितना है, mu naught into I total, I total की value N L I, N L I. तो आप इसे खोलेंगे तो जब डॉट प्रोडक्ट खोलते हैं तो वो कॉस थीटा आता है। फर्स्ट एस टू आर के लिए डी एल भी इसी डायरेक्शन में, वेक्टर बी भी इसी डायरेक्शन में है, दोनों के बीच में एंगल कितना है जीरो, तो ये हो जाएगा B D L cos zero from S to R plus B D L cos ninety R to Q plus vector B dot D L का इंटीग्रेशन क्यू टू पी, और बी की जगह पे हम कितना रख लेंगे जीरो, क्योंकि यहां पर magnetic field है ही नहीं, plus integration P to S, P to S और बी डी एल कोस 90, क्योंकि यहाँ पर डी एल नीचे और magnetic field इधर, तो इनके बीच का angle 90 degree is equal to हो जाएगा mu naught N L I. तो आप ये देखिए कोस 90 वाला टर्म ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, सिर्फ और सिर्फ ये वाला टर्म बचा है। कोस जीरो की वैल्यू वन होती है और बी जो है वो कांस्टेंट है, वो बाहर आ जाएगा। इंटीग्रेशन एस से लेकर आर तक बी डी एल, बी बाहर आ गया, integration D L is equal to mu naught N L I. तो आप देखो इंटीग्रेशन डी एल का मतलब है छोटी छोटी डी एल लेंथ का सम, यानी कि एस से लेकर आर तक की टोटल लेंथ, और एस से लेकर आर तक की जो टोटल लेंथ है वो कब हमने कितनी लेट की है पहले से ही, एल। तो ये हो जाएगा B into L is equal to mu naught N L I. आप एल से एल कैंसिल कर देंगे दोनों तरफ, तो फाइनल फॉर्मूला आ जाएगा B is equal to mu naught N I. तो ये magnetic field है at the axis of a long solenoid, current carrying solenoid. यहाँ हमने किनारों के इफेक्ट को अभी हमने छोड़ रखा है कि एजेस पे जाकर magnetic field जो है वो ऑलमोस्ट हाफ हो जाता है सेंटर के magnetic field के, तो उसे हमने अभी छोड़ रखा है। बिल्कुल मिडिल पॉइंट में लॉन्ग solenoid के लिए magnetic field होता है म्यू नॉट एन आई, जहां म्यू नॉट का क्या होती है, परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, और इसकी वैल्यू होती है four pi ten to the power minus seven tesla metre per ampere. N क्या है, number of turns per unit length, और आई क्या है, करंट इन ईच टर्न, एक टर्न में कितनी करंट फ्लो कर रहा है वो हमारा आई है। तो इस फॉर्मूले से हम निकाल सकते हैं। तो ठीक है, थैंक यू।